नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के एफिनो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। तो गाइज़ यहाँ पे हम आपको जो है निफ्टी और BANKNIFTY में जो है फ्यूचर्स में कॉल देते हैं, एक्यूरेट कॉल देते हैं और बताते हैं कि जो है यहाँ पे आपको क्या करना है, पुट ऑप्शन लेना है, कॉल ऑप्शन लेना है, सारा हम आपको क्लियर करते हैं। और हम यही उम्मीद रखते हैं कि यहाँ पे आपका ऑप्शंस में जो है, फ्यूचर ऑप्शंस में जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बने और कम से कम जो है लॉस हो। तो गाइस अभी बात की जाए तो निफ्टी में आज जो है काफ़ी ज़्यादा जो पुट सेलर्स थे गाइस उन्हें ट्रैप किया गया, क्योंकि आप जब मार्केट सुबह ओपन हुआ था तो एकदम से जो थी आप देख सकते हैं निफ्टी में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी आ गई थी और जो है लग रहा था कि आज तो निफ्टी जो है एक परसेंट तक जो है गोता लगा देगी और अच्छी खासी बिकवाली जो है हमें निफ्टी में देखने को मिलेगी। लेकिन गाइस वहीं पे जो है गेम पलट दी गई। उसके बाद जो है एकदम से नीचे से एक शार्प रिकवरी गाइस निफ्टी में आई और जितने भी अपने पुट कॉलर्स थे सारे जो है ट्रैप किए गए और बुरी तरह से जो उन्हें ट्रैप कर दिया गया बुल्स द्वारा और बियर्स को जो है आज कहीं ना कहीं जो है गाइस ट्रैप करके फंसा दिया है। तो गाइस अब यहाँ पे निफ्टी पे काफ़ी जो है पॉजिटिव सेटअप बन रहा है। डाउनवर्ड ट्रेंड के बाद एक हैमर कैंडल जो है यहाँ पे अब गाइस बन चुकी है। तो यहाँ से अब मुझे लगता है बैंक सॉरी निफ्टी जो है एक जो है रिकवरी मोड में चले जाएगा और आप लोगों को यहाँ पे जो है निफ्टी फिर से जो है रिकवर होता हुआ दिखेगा। तो मैं आपको यही राय दूँगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, आप जो है निफ्टी में जो है अभी फ्रेश पोजीशंस बना के चल सकते हैं और एज अ कॉल बायर जो है आप निफ्टी में बैठ सकते हैं, आप जो है लॉन्ग पोजीशंस बना के बैठ सकते हैं। अभी जो है आप सेलर्स बन के मत बैठे, क्योंकि यहाँ पे एक हैमर कैंडल की कंफर्मेशन मिल चुकी है और अगर कल मार्केट पॉजिटिव में रहा तो मार्केट में एक अच्छी खासी जो है रैली बनेगी। तो मैं आपको यही राय दूँगा, आप लोग जो है निफ्टी में एज अ बायर बैठिए, एज अ सेलर अगर आपकी पोजीशन है तो उन्हें काट के जो है निकल जाइए, क्योंकि यहाँ से निफ्टी जो है रिबाउंड करेगी। क्योंकि आज जो था निफ्टी ने गिरना होता गाइस तो गिरता और काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल्स जो थे आज टूटते, लेकिन नहीं, नीचे कोई ना कोई बड़ा प्लेयर बायर था गाइस और उसने जो है नीचे से सारे पुट बायर्स को जो है ट्रैप कर दिया। जब काफ़ी ज़्यादा पुट बायर्स कॉन्फिडेंस में आ गए उसी टाइम उन्हें ट्रैप कर दिया और नीचे से जो रिकवरी लाई उससे जो है एकदम से उनकी पोजीशनों को लॉक कर दिया। तो गाइस यहाँ पे जो है अब हैमर कैंडल की कंफर्मेशन मिल गई, तो आप यहाँ पे अपनी पोजीशंस काट के जो है बाइंग साइड में जो है जा सकते हैं। अगर आपने सेल किया, लेकिन अगर आपने बाय करके रखा तो अपनी पोजीशंस आप होल्ड करके रख सकते हैं गाइस निफ्टी में। तो गाइस अब चलिए BANKNIFTY के बारे में आपको बताते हैं। गाइस BANKNIFTY के बारे में बात करें तो BANKNIFTY में आप देख सकते हैं कि निचले लेवल से BANKNIFTY में भी रिकवरी आई है और हमने आपको जो था यहाँ पे ये लेवल्स पे कहा था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा। अगर ये टूटेगा तो आपको काफ़ी नीचे तक के जो है लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। लेकिन BANKNIFTY में भी हमें एक जो है बाइंग नीचे से देखने को मिली और हल्की फुल्की रिकवरी देखने को मिली। लेकिन अभी भी BANKNIFTY जो है गाइज वो थोड़ा वीक है एज़ कंपेयर टू निफ्टी। तो BANKNIFTY में अभी आप जो है शॉर्ट पोजीशंस को आप अपनी होल्ड कर सकते हैं अपने हिसाब से स्टॉप लॉस लगा के, क्योंकि अभी जो है BANKNIFTY में कंफर्म नहीं है, क्योंकि इंपॉर्टेंट लेवल टूट चुका है BANKNIFTY का। और जब तक BANKNIFTY जो है आपका 44,159 के ऊपर नहीं निकलता तब तक जो आप सेलिंग साइड में बैठ सकते हैं। अगर forty four forty four thousand one hundred fifty nine के ऊपर निकल जाता है गाइज BANKNIFTY, तो आप लोग जो है यहाँ पे अपनी पोजीशन जो है सेल करके निकल जाइएगा, एग्जिट कर लीजिएगा और बाय साइड में ले जे, अपनी पोजीशन ले लीजिएगा अगर आप जो है सेलर है। तो गाइज अभी भी आप इसमें अपनी सेलिंग वाली पोजीशन, मंदी वाली पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं, लेकिन जब तक BANKNIFTY जो है 44,159 के नीचे है तब तक ही होल्ड कीजिए। अगर 44,159 के लेवल टूटते तो आप BANKNIFTY में जो है एज अ बायर बैठिए। तो गाइज़ ये था आज का कच्चा चिट्ठा। कल भी हम आपको बताएंगे क्या आपको स्ट्रेटेजी अपनानी है गाइज़ निफ्टी और BANKNIFTY में। तो कल हम आपके लिए जो है फ्रेश वीडियो लाएंगे। तो गाइज़ तब तक हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।